हेलो दोस्तों, मेरे चैनल SUKHSAMRIDHIUPAY में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आज हम बात करेंगे नमक के बारे में। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को यदि आप किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो यह चंद्र और शनि का मिलन होगा, जो कि बहुत ही घातक सिद्ध होता है। यह रोग और शोक का कारण बन जाता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए। नमक को सिर्फ कांच के पात्र में रखने से ही यह बुरा असर नहीं डालता है। नमक का गिरना अच्छा नहीं माना जाता है। माना जाता है जिस घर में नमक गिर जाता है वहां पर चंद्रमा और शुक्र दोनों खराब होने लगते हैं। भोजन पकाते समय भी आपको कभी भी नमक नहीं चखना चाहिए। उससे भोजन की पवित्रता तो नष्ट होती ही है और उससे दरिद्रता भी आती है। नमक कम हो जाएगा तो बाद में आप डाल सकते हैं। नमक को सीधे-सीधे किसी व्यक्ति के हाथ में भी मत दीजिए। नमक का पैकेट भी देने से बचना चाहिए। ऐसा मानते हैं इससे व्यक्ति के संबंध खराब होने लगते हैं। ध्यान रखें, भोजन पकाते समय भोजन को चखे नहीं, उससे भोजन की पवित्रता नष्ट हो जाती है और हमारे घर में परेशानियां आनी शुरू हो जाती हैं। यदि आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं आए तो उसका नमक नहीं खाना चाहिए। उसका मीठा तो खा सकते हैं आप, लेकिन पापी पुरुष के यहाँ नमक तो कदापि ना खाएं, अन्यथा आपके जीवन में उसी के समान होने लगेगा। हर कहीं का नमक या नमकीन ना खाएं, इस बात का हमेशा आप ध्यान रखें। मजबूरी में या दबाव में किसी का नमक नहीं खाना चाहिए, इससे आपका बड़ा नुकसान हो सकता है। नमक उसी का खाइए जिसमें संस्कार अच्छे हों और जो धर्म सम्मत आचरण रखता हो। सप्ताह में एक बार गुरुवार को छोड़कर पोंछा लगाते समय पानी में थोड़ा साबुत खड़ा नमक, ये मतलब समुद्री नमक मिला लेना चाहिए। इस उपाय से घर की नकारात्मकता ऊर्जा नष्ट हो जाती है, वातावरण की पवित्रता बढ़ती है। इससे माँ लक्ष्मी की प्राप्ति के मार्ग भी खुल जाते हैं और घर में बरकत बनी रहती है। धन का प्रवाह बढ़ाने के लिए एक कांच के गिलास में पानी ले लें और उसमें नमक मिलाकर घर के नेत्रकोण में रख दें। उसके पीछे लाल रंग का बल्ब जला दें। अगर आप लाल रंग का बल्ब नहीं जला सकते हैं तो ऐसे करो, उसके ऊपर लाल रंग का या तो पेंट कर दीजिए गिलास पर, या फिर आप नेल पेंट भी कर सकते हैं। जब भी पानी सूखने लगे, जैसे गर्मी के मौसम में पानी सूखने लगता है, तो आप उसमें दोबारा डाल सकते हैं पानी। पानी उतना लेना है आपको, तीन भाग पानी लेना है और आप बाकी का भाग ऐसे ही रहने देना है खाली, और फिर नमक डाल के रख दीजिए। बहुत अच्छा माना जाता है, इससे घर के सारे नेगेटिविटी सारी दूर हो जाती है और धन का प्रभाव आपके घर में बना रहता है। नमक हर तरह की गंदगी को हटाने वाला रसायन होता है। एक कांच की कटोरी में खड़ा नमक भरें और उस कटोरी को बाथरूम में रख दें। इस उपाय से नकारात्मकता ऊर्जा तो दूर होगी ही और आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। हर महीने कटोरी का नमक जरूर बदलें। पुराने नमक को आप फ्लश कर दें। टॉयलेट में कांच के बाउल से क्रिस्टल बॉल भरकर रख दें, दरदरा नमक जो होता है, और पंद्रह दिन बाद उसको बदलते रहें। पंद्रह दिन में और उसको आपको फ्लश कर देना है। उससे फ्लश करने से क्या होता है, जो आपके घर की नेगेटिविटी है वो चली जाती है। और आपको क्या करना है, अगर किसी कारण टॉयलेट उत्तर पूर्व में हो तो उसके दरवाजे पर रोयरिंग लॉयन का फोटो जरूर लगाएँ। जैसे दहाड़ता हुआ लॉयन होता है उसका फोटो का पेस्ट कर दें आप, तो बहुत अच्छा माना जाता है। नजर उतारने के लिए यदि आपको किसी बच्चे को नजर लग गई है तो सात बार एक चुटकी नमक उस पर से उतार कर उसे बहते पानी में डाल दें। नल खोलें, उसे नल के बहते पानी में डाल देना चाहिए। इससे नजर दोष सारी दूर हो जाती है। व्यक्तिगत बाधा पड़ गई है कोई तो एक मुट्ठी पिसा हुआ नमक लेकर शाम को अपने सिर के ऊपर से तीन बार उतार लें और उसे दरवाजे के बाहर फेंक दें। ऐसा दिन तीन बार करना है आपको लगातार। यदि आराम ना मिले तो नमक को सिर के पास वार कर शौचालय में डालकर फ्लश कर दें। निश्चित रूप से आपको जरूर लाभ मिलेगा। मिला जुला वास्तु दोष हो जिसे आप बदल नहीं सकते, मन में खीनता, भय, चिंता होने से दोनों हाथों में साबुत नमक भरकर कुछ देर रखें, फिर वॉश बेसिन में डालकर पानी से बहा दें। नमक इधर उधर ना फेंकें। नमक को कांच के पात्र में रखें जिससे चार पांच लौंग डाल दें। जो मैं बात कर रही थी आपको क्या डालना है, आपको लौंग डालनी है। तो लौंग डालकर आप चार पांच लौंग डालेंगे, इससे आपके घर में हमेशा धन की प्राप्ति बनी रहेगी और धन में बरकत रहेगी। इससे धन की आवक शुरू होने लगेगी और बहुत ही ज़्यादा आपके घर में बरकत रहेगी। इससे एक और जहां सुगंध बनी रहेगी, वहीं इसके उपाय से आपको कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। सोते समय अपना सिरहाना पूरब की ओर रखें। अपने सोने के कमरे में एक कटोरी में सेंधा नमक के कुछ टुकड़े रखें। इससे आपकी सेहत बिल्कुल ठीक रहेगी। रोग से बचने के लिए साधारण नमक का कम ही उपयोग करना चाहिए। इसकी जगह आपको सेंधा नमक या काले नमक का उपयोग भोजन के दौरान करना चाहिए। यदि भोजन करते समय आपको दाल, सब्जी आदि में नमक कम लगे तो ऊपर से नमक न डालें। ऐसे में काला नमक या मिर्च कम होने पर काली मिर्च का प्रयोग करें। यदि आप ऐसे नहीं करेंगे तो इससे शनि का दुष्प्रभाव शुरू हो जाएगा। अगर आपकी कुंडली कुंडली में चंद्र कमजोर है तो समुद्री या सामान्य नमक का भोजन में इस्तेमाल ना करें, बल्कि सेंधा नमक का इस्तेमाल करें। इससे आपका रक्तचाप की समस्या तो सही होगी ही और आपका जो कुंडली में मंगल कमजोर हो रहा है वो भी आपके समुद्री नमक से सही हो जाएगा। तो वैसे तो स्वास्थ्य की दृष्टि से भी हमें सेंधा नमक ही यूज़ करना चाहिए। यदि आपका मन बहुत अशांत रहता है, विचार बदलते रहते हैं, किसी प्रकार की चिंता से ग्रस्त हो रहे हैं, तो आपका स्वास्थ्य गिरता जा रहा है, तो नमक मिले जल से स्नान करने से शरीर तो मन शुद्ध होगा ही और आपके मन की जो बेचैनी है वो भी शांत हो जाएगी। ये छोटे छोटे उपाय हैं, लेकिन बहुत ही असरदार उपाय हैं। यदि पति पत्नी में गृह कलेश हो रहा है, अनबन हो रही है, किसी प्रकार की मानसिक अशांति हो रही है, तो सेंधा नमक, खड़े नमक का एक टुकड़ा शयन कक्ष में एक कोने में रख दें। इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी। इस टुकड़े को महीने भर के बाद बदल दें, दूसरा नया टुकड़ा रख दें और अपने घर में पोंछा लगाते रहें नमक का। वीडियो उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे आगे वीडियो मेरे चैनल्स की मिलती रहें। जय माता।